आज हम बात करेंगे यूके spouse visa को लेकर। यूके spouse visa बहुत कंफ्यूजिंग है, क्या आपको फाइल इकट्ठे लगानी चाहिए या बाद में लगानी चाहिए, इसके बारे में मैं डिटेल जानकारी दूंगा। प्लस मैं आपसे लेटेस्ट जो हमारे वीजाज हैं वो भी शेयर करूंगा और उसका सीक्रेट भी बताऊंगा कि वो कैसे उनका spouse visa लगा है।
Bells Overseas, the sound of your future.
Hello everyone, मैं kapilbhatia bells overseas से। आज जैसा कि मैं बता चुका हूं कि हम बात कर रहे हैं यूके spouse visa को लेके, तो ये मार्केट में बहुत कंफ्यूजिंग रहता है कि पहले स्टूडेंट फाइल लगाए, जब वो वहां पहुंच जाए पंद्रह दिन बाद या बीस दिन बाद स्पाउस की फाइल लगाएं। हाँ, लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर इकट्ठे लगाने में क्या प्रॉब्लम है? बहुत सारे कंसल्टेंट आपको कहते हैं कि नहीं जी वीज़ा नहीं निकलता या इंटरव्यू आ जाती, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो हमारा खुद का एक्सपीरियंस है, आज हमने लेटेस्ट जो वीज़ा लिया है वो लिया है मनप्रीत एंड जसप्रीत का। इन दोनों की हमने इकट्ठे ही फाइल लगाई थी और इकट्ठे ही वीज़ा लिया था। ये मैं सारे केसेस आपसे शेयर करता हूँ जो हमने इकट्ठे ही इनकी फाइल लगाई और इकट्ठे ही वीज़ा लिया है, वो है मनप्रीत और जसप्रीत। और इससे पहले हमने जो फाइल लगाई वो दीपांशी एंड राजन, उससे पहले मनप्रीत और संदीप, इनकी भी हमने इकट्ठी फाइल लगाई। उससे पहले हमने सुखदीप और जरनैल सिंह। तो ये कुछ केसेस थे जिनकी हमने इकट्ठी ही फाइल लगाई और इकट्ठे ट्रेवल किया हुआ इन्होंने। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि इकट्ठे लगाने से इंटरव्यू आ जाती है या इकट्ठे लगाने से वीज़ा नहीं देता। वैसे ही डिपेंड करता है कि आपकी फाइल की प्रेजेंटेशन कैसी है, आपने फाइल कैसे लगाई है। बहुत सारे कंसल्टेंट्स को तो ये भी नहीं पता कि एम्बेसी में भी फाइल के साथ एसओपी लगानी ज़रूरी होती है और फंड्स को कैसे प्रेजेंट करना है और उसके बाद क्या मैरिज के क्या प्रूफ लगाने चाहिए या नहीं लगाने चाहिए या खाली मैरिज सर्टिफिकेट ही लगाना चाहिए। तो ये सारे कुछ एक जो मैं कहता हूँ कि प्रोफेशनल सीक्रेट्स हैं जो कि मैं वीडियो में नहीं शेयर कर सकता, लेकिन हमारा इतना ये एक्सपीरियंस हो चुका है यूके वीज़ा लेने में और यूके spouse visa लेने में कि हमारी इस चीज़ में एक्सपर्टाइज हो चुके हैं। तो आज तक भगवान की दया से हमारा एक भी spouse visa रिफ्यूज़ नहीं हुआ है। और यूके की भी बात करें तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट हमारा सक्सेस चल रहा है। तो सारी ही फाइल्स के रिजल्ट्स पॉजिटिव आए हैं। हमने बहुत सारे रिसेंटली वीज़ा लिए हैं यूके के, और पीछे तो हमने 2014 पास आउट स्टूडेंट्स को भी यूके में भेजा है, चाहे वो लखबीर हो चाहे वो दिलबरप्रीत हो, ये दोनों ही स्टूडेंट 2014 पास आउट हैं, लेकिन इनका वीज़ा लिया। हालांकि जो यूनिवर्सिटीज़ अब सिर्फ, अ, टू इयर्स का ही गैप ले रही हैं, टू से थ्री इयर्स का ही, तो लेकिन कुछ एक यूनिवर्सिटीज़ हैं जो ज़्यादा गैप भी ले लेती हैं। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपके कंसल्टेंट पे उस पर कितना एक्सपीरियंस है, उसकी कितनी यूके में पकड़ है। यूके में मैं हमेशा कहता हूँ कि सिर्फ एक्सपीरियंस कंसल्टेंट ही आप हायर कीजिए जिसके ऑलरेडी यूके के काफ़ी वीज़ास आ चुके हों, ताकि उसमें यूके की उसकी पकड़ होनी चाहिए। और यूके spouse visa में आपको कोई भी आप मेरे पास केस लेके आइए, मैं इकट्ठे ही आपकी फाइल लगाऊंगा और इकट्ठे ही आपको ट्रैवल कराऊंगा। सिर्फ जो दो तीन चीज़ें हैं वो ध्यान रखने वाली कि जो मेन एप्लीकेंट है वो ग्रेजुएट होना चाहिए, स्पाउस चाहे टेंथ पास है ट्वेल्थ पास है, हार्डली मैटर्स।
और सेकेंडली आपको कोई भी उसमें आईटीआर्स नहीं दिखाने की जरूरत स्पाउस की, सिर्फ स्पाउस के फंड्स, मैरिज सर्टिफिकेट और कुछ चीज़ें जो हम आपको गाइड करेंगे वो आपने सिर्फ देनी है, और आपको कोई भी ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स नहीं है, तो आपका डेफिनेटली यूके का spouse visa भी आएगा। यूके में अगर आप अपने बच्चे को भी साथ लेके जाना चाहते हैं तो उसकी एट्थ क्लास तक एजुकेशन टोटली फ्री है यूके में। तो इसलिए जो भी यूके के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो एक बार जरूर हमारे से कंसल्ट करें, चाहे आप फाइल कहीं से भी लगा रहे हैं लेकिन एक बार जरूर कंसल्ट करें तो आपको डेफिनेटली इसका फायदा होगा।
Business or call us for visa services. Follow us on our social handles for offers and new updates.